So hey guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज तो बहुत खुशी का दिन है आप सभी का, है ना। जो भी चैनल मोनेटाइज करना चाहते हैं आज इस वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच कर लेना। आपका channel without any mistake, without any problem आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। मेरे खुद का चैनल आज मोनेटाइज करके प्रैक्टिकली मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने चैनल को मोनेटाइज किस तरह से कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ खास बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखना है मोनेटाइज करने के पहले। अब वो क्या है कि देखिए, सबसे पहली बात कि आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट थिंग, 4000 घंटे का वॉच टाइम, वो भी एक साल के अंदर। उसके बाद गाइज आपके चैनल पर कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइंस नहीं होना चाहिए, एक भी स्ट्राइक नहीं होना चाहिए। अगर ये सारे चीज़ें अगर आपके चैनल पर एक्टिव है तो आपका चैनल जो है मोनेटाइज बिल्कुल नहीं होगा। नेक्स्ट थिंग क्या है कि गाइज आप अपने चैनल पर जो भी वीडियो है वो वीडियो पर जो थंबनेल्स होता है, क्योंकि हम सभी लोग जो है अपने चैनल को ग्रो करने के लिए जो टारगेट दिया जाता है उस टारगेट तक पहुंचने के लिए हम दूसरों का थंबनेल लगाते हैं ताकि हमारा जो वीडियो है वो अट्रैक्टिव दिखे और लोग जो है क्लिक करें, है ना। तो इस तरह से हम अपने चैनल को ग्रो करते हैं। लेकिन गाइज ये सारा कुछ जो है आपको हटाना होगा चैनल मोनेटाइज करने के पहले। अगर आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो और आपके चैनल पर दूसरों का थंबनेल एक्टिव है तो बिल्कुल नहीं होगा। नेक्स्ट थिंग क्या है, जो भी कम्युनिटी गाइडलाइंस है इनका, उसके खिलाफ बिल्कुल, यानी कि उसका अपोजिट आपको बिल्कुल नहीं जाना है। इसके अगर आप जा रहे हो तो आपका चैनल मोनेटाइज बिल्कुल नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों आप जिसके नाम से आप अपने चैनल जो एडसेंस अकाउंट बनाने जा रहे हो उनका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 18 साल से ज़्यादा होना चाहिए। सेम थिंग, अगर आप जो आपका आधार कार्ड है वो आधार कार्ड पर जो डेट ऑफ बर्थ है, आपके यूट्यूब पर जो पर्सनलाइजेशन यानी कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन होता है यूट्यूब के, मैं आपको दिखाऊंगा सारा कुछ, वहां पर भी वही सेम डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। अगर अलग-अलग डेट ऑफ बर्थ आप दे रहे हो तो फिर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। तो सारा के ये जो चीज़ें हैं मैंने जो बताया है आपको ध्यान रखना है, उसके बाद ही आपके चैनल को जो है मोनेटाइज करना है। तो इसके लिए मैं आप चलूँगा मोबाइल स्क्रीन पर और मैं आपको अच्छे से वहाँ पर समझाता हूँ। तो फ्रेंड्स मैं मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूँ। तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि आपको डेट ऑफ बर्थ चेक करना है, ठीक है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले यूट्यूब पर जाना है। जाने के बाद अपने प्रोफाइल सेक्शन पर जाना है और यहाँ पर देख सकते हो ब्लू कलर में लिखा है मैनेज योर गूगल अकाउंट। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सेकंड ऑप्शन पर जाना है, that is called personal info. यहाँ पर जाने के बाद आपको देख सकते हो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखा है सितंबर 9 1972, जो कि ये मेरा गलत है पूरी तरीके से। तो यहाँ पर मैं अभी चेंज करने वाला हूँ, ठीक है। तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है सबसे पहले आप यहाँ पर चेंज करिए, जो भी आधार कार्ड पर है। देखिए मेरा जो सितंबर मंथ है वो तो ठीक है, लेकिन जो डे है वो मेरा है 1, तो यहाँ पर मैं 1 दे देता हूँ और जो ईयर है वो है 1999। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारा सब कुछ ओके हो चुका है। अभी बस आपको सिंपल सेव पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको दिखा भी देगा कि आप कितने साल के हो। You you are 22 years old, is that right? Yes, ये राइट है, ओके।
आपको ये काम सबसे पहले करना है, ठीक है। जो भी आधार कार्ड पर डेट ऑफ बर्थ है आपको सबसे पहले वो यहाँ पर चेक करना है। देखिए अभी एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सितंबर 1 1999 हो चुका। अभी गाइज आपको इसके बाद आपको जाना है क्रोम ब्राउजर पर। क्रोम ब्राउजर पर जाने के बाद अपना जो चैनल है ना वो आपको यहाँ पर ओपन कर लेना, यानी कि जो स्टूडियो है, तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैं यहाँ पर जो स्टूडियो है क्रोम ब्राउजर पर मैंने ओपन कर लिया है। अभी आपको क्या करना है, वो ऊपर जो थ्री लाइंस दिख रहा है ना वहाँ पर क्लिक कर दीजिए। वहाँ पर क्लिक करने के बाद थर्ड लास्ट देखिए मोनेटाइजेशन लिखा है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी सब्सक्राइबर है, जो भी वॉच टाइम है एंड टू स्टेप वेरिफिकेशन और एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइंस, ये चारों के चारों यहाँ पर शो करेगा। अगर आपके यहाँ पर चारों के चारों अगर ग्रीन है तो आप यहाँ पर देख सकते हो एक अप्लाई नाउ का बटन। तो सिंपल जो है आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर अगर कुछ भी गड़बड़ रहा तो आपको वहाँ पर जो है अप्लाई नाउ का बटन शो नहीं करेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपल अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो step one, step two, step three, आपको तीन स्टेप यहाँ पर क्रॉस करना है, यानी कि सबसे आपको तो दो स्टेप करना है और थर्ड वाला जो स्टेप है वो कर देगा जो यूट्यूब का टीम है। ओके, तो सबसे पहले आपको करना है स्टेप वन कंप्लीट। आपको क्या करना है, यहाँ पर स्टेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। स्टार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद इनका जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो यहाँ पर आएगा, तो आप लोग पढ़ लेना क्या है तो क्या नहीं। यहाँ पर दिखा देगा कि कितना मतलब आपका अर्निंग होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहला पॉइंट देखिए मोनेटाइजेशन रेवेन्यू 55% जो है हम आ, मतलब हमें देगा और बाकी के वो रखेगा। ये सारा कुछ यानी कि डिटेल्स यहाँ पर लिखा होता है। तो आप पर नीचे आ जाना और ये जो बॉक्स आपको दिख रहा है ना यहाँ पर आपको क्लिक करना है, I accept the YouTube partner program terms. उसके बाद यहाँ पर एक्सेप्ट टर्म्स पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद थोड़े देर में यहाँ पर जो है डन लिखा आ जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो स्टेप वन जो है वहां पर डन लिखा आ चुका है, हमने कंप्लीट कर लिया है। ये करने के बाद जो सेकेंड स्टेप होता है फिर वहां पर अनेबल हो जाएगा स्टार्ट बटन। आपको सिंपल स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाएगा do you have an existing AdSense account, क्या आपके पास पहले से एडसेंस अकाउंट है? तो आपको यहाँ पर एस करना है, अगर नहीं है तो नो करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। करने के बाद तीन ऑप्शन आएगा, yes I have an existing account, second है no I don't have an existing account. अगर आपके पास कोई अकाउंट है एडसेंस तो यहाँ पर एस कर लेना, एंड अगर खुद यानी कि नया बनाना चाहते हो, अगर नहीं है तो आपको no I don't have an existing account. उसके बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर कंटिन्यू क्लिक करने के बाद आपके सामने जितने भी आपके मोबाइल पर जीमेल अकाउंट है वो सारे के सारे यहाँ पर शो करने लगेगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, वही जीमेल अकाउंट आपको सिलेक्ट करना है जिस जीमेल अकाउंट से आपका youtube channel ओपन है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहला Er Debnical मेरा वो अकाउंट यानी कि यूट्यूब के साथ लिंक है, तो मैं यहाँ पर ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर अभी जो सारा खेल है अभी स्टार्ट होता है। अभी तक अगर आपने ध्यान नहीं दिए, थोड़ा बहुत अगर स्किप कर दिए तो भी चलेगा, लेकिन अभी सबसे ज़रूरी बातें यहाँ पर आता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पूरा ध्यान देना है। देखिए, get more out of AdSense, आपको यहाँ पर क्या करना है, yes send me customise help and performance suggestion, ठीक है, आपको एस पर क्लिक करना है। एंड सेकेंड थिंग क्या है, सिलेक्ट योर कंट्री और टेरिटरी। आप जिस भी कंट्री से बिलोंग करते हो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। जैसे कि मैं यहाँ पर इंडिया से बिलोंग करता हूँ तो मैं यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आ जाना, इनका जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस है आपको फिर से जो यहाँ पर एक्सेप्ट करने बोलेगा। तो मैं नीचे आ जाता हूँ, नीचे आ जाता हूँ। और गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो yes I have read and accept the agreement, यहाँ पर आपको सिंपल क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करने के पहले आप एक बार फिर से चेक कर लीजिए कि सब कुछ जो है आपने सही किया है या फिर नहीं किया है। देखिए हमारा जो चैनल का वेबसाइट है वो ऊपर आ जाएगा ऑटोमेटिक। सेकेंड थिंग क्या है, get more out of AdSense, वहां पर आपको एस करना है। सिलेक्ट योर कंट्री, यहाँ पर इंडिया करना है और इनका जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो यहाँ पर सिलेक्ट करके फिर आपको कर देना है क्रिएट अकाउंट पर क्लिक। सो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो आपके सामने यहाँ पर गूगल एडसेंस का पेज ओपन हो चुका है। कस्टमर इन्फॉर्मेशन यानी कि हमारे इन्फॉर्मेशन अभी देना है, ठीक है। तो अभी ध्यान से देखिए, सबसे पहला ऊपर क्या लिखा है, Er Debnical, जो हमारा आईडी यानी कि जो अकाउंट टाइप है वो इंडिविजुअल है। आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है, एक है इंडिविजुअल, दूसरा है बिजनेस। आपको बिजनेस सिलेक्ट नहीं करना है, आपको इंडिविजुअल ही रख देना है। और फिर आपका पेमेंट प्रोफाइल आईडी भी यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पर जो है आपको अपने चैनल का नाम बिल्कुल नहीं देना है। आप यहाँ पर जिस भी नाम से आप गूगल एडसेंस क्रिएट कर रहे हो उनके आधार कार्ड पर जो जैसे नाम है आपको सेम नाम यहाँ पर देना है। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ मेरा खुद का नाम जो भी आधार कार्ड पर है। उसके बाद गाइज आप नीचे देख सकते हो यहाँ पर लिखा है एड्रेस लाइन वन। अभी आपके आधार कार्ड के पीछे में जो भी एड्रेस देके है आप सबसे पहले नोट पर, नोट पैड पर उसको टाइप कर लीजिए। करने के बाद सेम एड्रेस कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर आ, मेरा नोटपैड पर देखिए यहाँ पर मैंने टाइप करके रखा है, सिंपल यहाँ से मैं कॉपी कर लूँगा। ओके, तो आप भी कुछ इस तरीके से कर लेना। यहाँ से कॉपी करने के बाद यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर आने के बाद मैं इसे सिंपल पेस्ट कर देता हूँ। सो पेस्ट करने के बाद फिर नीचे देखिए क्या लिखा है, एड्रेस लाइन टू। आप यहाँ पर जो है नियर बाय कुछ भी अगर रहा तो आप दे सकते हो, जैसे कि यहाँ पर मैं दे देता हूँ नियर माँ काली मंदिर। ऑलराइट, तो आप कुछ भी यहाँ पर दे सकते हो नियर माँ काली मंदिर। उसके साइड में आप अपना मोबाइल नंबर भी दे सकते हो, मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर भी दे देता हूँ साथ में। ओके, उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है टाउन या फिर सिटी। तो यहाँ पर आपका जो भी जिस भी शहर में आप रहते हो उसका नाम यहाँ पर आपको दे देना है। पोस्ट कोड आपका जो भी पिन कोड है वो यहाँ पर दे देना है। उसके बाद नीचे लिखा है कि स्टेट, आपका जो भी स्टेट है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर जैसे कि मेरा Maharashtra स्टेट है तो मैं यहाँ से Maharashtra सेलेक्ट कर लिया। ओके, तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर चेक करना है सबमिट करने के पहले अकाउंट टाइप इंडिविजुअल रहना चाहिए, नेम एंड एड्रेस, जो भी आपका नाम है आधार कार्ड पर, जिस भी नाम से आप गूगल एडसेंस अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो उसका नाम यहाँ पर होना चाहिए। जैसे कि मेरा यहाँ पर नाम है देवज्योति गौरंग दास। उसके बाद एड्रेस लाइन वन, आपके आधार कार्ड के पीछे में जो एड्रेस है सेम आपको नोटपैड पर लिख के वहाँ से कॉपी पेस्ट कर देना है यहाँ पर सिंपल। तो देखिए गाइज यहाँ पर मैं सिंपल कॉपी पेस्ट कर दिया हूँ। उसके बाद नीचे देखिए एड्रेस लाइन टू, यहाँ पर आप देख दे सकते हो नियर बाय जो कुछ भी है, जैसे कि मैं नियर बाय माँ काली मंदिर में, ठीक है, मतलब माँ काली मंदिर की नियर में रहता हूँ। उसके बाद साइड में मैंने मोबाइल नंबर दे दिया, आप दे सकते हो न। फिर क्या है टाउन या फिर सिटी, जैसे कि वसंतपुर है। उसके बाद पोस्ट कोड, जैसे कि मेरा पोस्ट कोड है। उसके बाद स्टेट, आप कौन से स्टेट पर रहते हो, ठीक है। पोस्ट कोड मतलब दोस्तों आपका जो पिन कोड होता है वो आपका आधार कार्ड पर, आधार कार्ड के पीछे में आपको मिल जाएगा। उसके बाद स्टेट, जैसे कि मेरा स्टेट जो है Maharashtra. उसके बाद गाइज यहाँ पर जो है आपको और एक बात ध्यान देना है कि ये जो पोस्ट कोड है, सबसे मेन बात क्या है कि पोस्ट कोड, क्योंकि आपका जो भी गूगल एडसेंस का जो पिन आएगा वो पोस्ट कोड द्वारा ही आता है, यानी कि वो जो पिन कोड होता है ना वो सबसे मेन होता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो आपका पोस्ट कोड है वो बराबर है या फिर नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट के ऊपर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स अभी जो यहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा आपको यूट्यूब पे, तो यहाँ से देखिए लिखा है कि we are redirecting you to YouTube where you can continue your setup and start using AdSense. तो देखिए गाइज ये रिडायरेक्ट हो रहा है, ऊपर से ब्लू लाइन चल रहा है, तो हम थोड़ी देर के लिए वेट कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर का डन लिखा आ गया, सबसे पहले आ चुका था वो। सेकंड स्टेप जो है इन प्रोग्रेस, अभी ये कब डन होगा, चार से पाँच घंटे या फिर आपके एक दिन भी लग सकता है ये पूरा डन होने में। तो हम जो है वेट करेंगे चार से पाँच घंटा। उसके बाद गाइज आपका चैनल क्या होगा, रिव्यू अंडर रिव्यू चला जाएगा, आपका चैनल चेक करेगा। उसके बाद जो है वो लोग आपके चैनल पर मोनेटाइजेशन अनेबल कर देगा और आपको मेल थ्रू पता लग जाएगा कि आप जो है उनके यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में सिलेक्ट हो चुके हैं, यानी कि पार्टनरशिप बन गए हो। तो दोस्तों आपको जो है इस तरह से आपको करना है। करने के बाद उसके बाद सारा प्रोसेस होने के बाद फिर जो है आप अपने वीडियो पर, सारे वीडियो पर जो है मोनेटाइजेशन ऑन कर सकते हो। उसके बाद एड्स आएगा, उसके बाद फिर आपका अर्निंग्स भी होगा। तो गाइज आई होप कि मैंने आपको सभी चीज़ें जो है अच्छे तरीके से समझाया है एंड आप लोग जो है अच्छी तरीके से समझ भी गए होंगे। तो गाइज इसके लिए एक वीडियो पे जो है एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।